पाँच पर अगर कोई गैर मुसलिम खवातीन गैर मुसलिम बहन मौजूद हैं तो अपना सवाल कर सकती है बहन का सवाल है के आप साफ तोर से ये साबित कर सकते हैं बाइबल के जरीए से कि इसा अले सलाम को सुली पे नहीं चड़ाया गया था आप बाइबल के जरीए बाइबल के हवाले से ये साबित कर सकते हैं कि इसा अले सलाम को कुर्सिफाई नहीं किया गया था सुली पे नहीं चड़ाया गया था खुसुसन जोना के जरीए मैंने एक मुनाज़रा किया था एक इसाई पादरी के साथ Was Christ really crucified? क्या इसा अले सलाम को हकीकत में सूली पे चड़ाया गया था के नहीं? के वो सूली पे मरे थे क्या नहीं? और ये लफ जो crucify है crucifixion F-I-X-I-O-N के बाली है कि इनसान को जब सूली पे चड़ाया जाता है और इनसान मर जाता है उसे कहते है crucifixion C-R-U-C-I-F-I-X-I-O-N एक दूसरा लफ है अगर इनसान को सूली पे चड़ाया जाता है और वो नहीं मरता है उसके लिए कोई लफ नहीं है तो एक लफ जो हम कह सकते है crucifixion C-R-U-C-I-F-I-C-T-I-O-N crucifixion मेंस एक कहानी है तो बहन का सवाल है क्या बाइबल के जरिये ये थाबित कर सकते कि इसारे सलाम को सूरी पे चड़ाया नहीं गया था और वो सूरी पे नहीं मरे खसूसन युनिस अलिए सलाम के हवाले से कई बाइबल में वर्सिस है जिससे थाबित किया जा सकता है कि इसारे सलाम को सूली पे नहीं चड़ाया गया था कुरान मजिद में आला तला फर्माते है सुरे निसा में तुरा नमबर चार आयत नमबर 157 में वो लोग कहते हैं कि हमने इसा अलिए सलाम को मारा वमा कतलू वमा सलबू हूँ ना ही उन्ने उनका कतल किया ना ही उनको उन्हें सूली पे चड़ाया वमा कतलू वमा सलबू वलाकिन शुब्या लोग ये सिर्फ एक दिखावा था उनको ऐसा एहसा हुआ और जो इसमें एक्तिलाफ करते हैं वो लोग शुबा में हैं क्योंकि उनको ना सूली पे चड़ाया गया था ना उनका कतल गया वमा कतलू यकीना और उनको बेशक कतल नहीं किया गया था तो कुरान मजीद में साफ तोर पे कहा गया है कि इसा लिएसलाम को ना कतल किया गया ना सूली पे चड़ाया था ये सिर्फ उनको लगा और जो कोई इसमें एक्तिलाफ करता है वो शुबा में हैं वलाकि शुब्या लग क्योंकि इसा लिएसलाम को ना सूली पे चड़ा गया ना गतल किया गया अभी ये कुरान मजीद में क्योंकि लिखा है तो हम मुसल्मान मानते है हम बाइबल से कैसा थाबित कर सकते है कि इसा लिएसलाम को सूली पे नहीं चड़ा गया लिखा है गॉस्पिल आफ मैथ्यू में चैप्टर नमबर 12 वर्स नमबर 38 में कि जब लोग आते है और इसा लिएसलाम से कहते है कि आप हमें एक मौजिदा दिखाओ हमें निशानी दिखाओ ताके हम मानें कि आप अप अल्ला के पेगंबर है तो इसा लिएसलाम कहते है ओ इवल और अडल्टरिस जेनरेशन यू सीक जड़ आफ्र आफ्र साइन नो साइन शाल बी गिवन तो यू एक्सेप्ट दिखाओ अफ जोना इसा लिएसलाम कहते है उन्हें गाली देते है और कहते है कि आपको कोई निशानी दी नहीं जाएंगी कोई मोजुदा दीने जाएंगा सिर्फ साइन ओफ जोना युनिस अलिए सलाम की निशानी नो साइन शाल भी गिवन तो यू एक्सेप्ट साइन ओफ जोना तो आज जोना वास थ्री डेज और त्री नाइट इन दे बेली ओफ दी फिश युश अलिए साइन ओफ मैन भी थ्री डेज और त्री नाइट इन दे हाट अफ दी अर्थ ये है हवाला गॉस्पल ओफ मैथ्यू का चैप्ट नमबर बारा वर्स नमबर अर्थीस से लिके बेलीस तक विस अलिए सलाम कहते कि तुम्हें कोई निशानी ने दी जाएंगी सिर्फ निशानी युनिस अलिए सलाम की जिस तरीके से युनिस अलिए सलाम तीन दिन और तीन रात मच्छी के पेट में थे उसी तरीके से मैं धर्ती के पेट में तीन और तीन रात रहूंगा अभी हमें जानने के लिए isine of joinah क्या है Unis a.s. की निशानी क्या है हमें जाना पढ़ेंगा The Book of espera एक Bible में किताब ے जिसका नाम है जोना Yunis a.s. ये किताब सरी दो पेश किये ये बहुत छोटी किताब है Bible में इस किताब कि君शराट में लिखा है आई कि अपने पीगम्बर यूनिस स. ने अपना पैगाम पुचाओ आप जाके पैगाम पुचाओ निनवा की लोग के तरफ यूनिस स. रस वाम बाइबल के मताबिक कहते हैं वो धरते हैं कि ये लोग क्या पैगाम समझ पाएंगे इसी लिए निन्वा जाने के बदले वो एक कश्टी में सवार होते जोपा के तरफ और उस वक्त एक सुपर्स्टिशन था सुपर्स्टिशन मतलब अंद विश्वास था कि अगर कोई अपने मालिक का कहना नहीं मानता और मालिक की नापरमानी करता है तो एक स्टॉम आ जाता है सी में दरिया में एक स्टॉम आता है तो स्टॉम आने के वज़े से लोग कहते हैं कि हम मेंसे किसी एक ने अपने मालिक की बात नहीं मानी ये सब लिखा है बाइबल में बुक अफ जोना में यूनिस दे सलाम क्योंकि अल्ला सुभानाताला के पेगंबर थे बाइबल में लिखा है कि उन्होंने बात मान लिए और का कि मैं अपनी मालिक का कहना नहीं मान रहा हूं और निनेवा के बदले जोपा जा रहा हूं तो मेरी वज़े से ये स्टॉम आया स्टॉम को क्या कहींगे दरिया में स्टॉम तुफान तुफान ये तुफान दरिया में क्यों आ रहा है ये तुफान यूनिस देते कि मेरी वज़े से आ रहा है क्योंकि मैं मेरी मालिक की बात नहीं मान रहा हूं और उस वक्त ये अंद विश्वास था सुपर्सिजन था कि जो मालिक की बाद नहीं मानेंगा उसको दर्या में फेकेंगे तो तूफान खतम हो जाएंगा तो युनिस अलिए सलाम कहते कि मेरी गलते हैं मुझे फेको तो क्या करते हैं युनिस सलाम को पकड़ के दर्या में फेकते हैं तो मुझे ये नहीं पूछना है कि युनिस अलिए सलाम को जब दर्या में फेकते हैं बाइबल में लिखा है तो युनिस सले सलाम जिन्दा थे या मुर्दा थे Sister When Jonah was thrown into the water I want to ask you the question Was Jonah dead or alive? He was alive He was alive, जिन्दा थे, माशाआलला सही फर्मा रही है तूफान इतना सोर का रहा था तूफान में अगर जिन्दा इन्सान को डालते है वो तूफान में धर्या में इन्सान मनना चाहिए लेकिन यूनिस लिएस सलाम मरे या जिन्दा थे He ought to die in the storm, was he dead or was he alive? He was still alive माशाआलला सही जवाब है कि तूफान में मनना चाहिए लेकिन क्योंके वो अल्ला के पैगंबर ते जिन्दा थे उस वक्त एक मच्छी आती है और मच्छी उनको निगल लेती है A fish comes and gobbles them up मच्छी की पेट में यूनिस जिन्दा थे या मुर्दा थे In the belly of the fish, was Jonah dead or alive? He was alive He was alive वो जिन्दा थे मच्छी के पेट में तीन दिन मच्छी यूनिस जिन्दा थे यूनिस जिन्दा को पेट में लेके बाइबल के मताबिक वो घुमती है सारे समुंदर गुमती है तीन दिन तक मच्छी की पेट में suffocation ना बराबर से इंसान सांस ले सकता है ना जी सकता है इंसान को मनना चाहिए या जीना चाहिए मनना चाहिए लिकि यूनिस जिन्दा थे या मर गए Jonah दो he was three days He was there in the belly of the fish for three days the fish took him in the water He ought to die Was Jonah yet dead or alive? He was still alive He was still alive माशाला भी तक जिन्दा थे बेहन सही जवाब दे रही है तीन दिन के बाद वो मच्छी यूनिस एले सलाम को उल्टी कर देती है पतलब पेट में से भान निकलते यूनिस सलाम और वो समुंदर के किनारे पे आते है जिन्दा या मुर्दा The fish vomits out Jonah Please be upon him and throws him on to the shore When ले निकलत सलाम When Prophet Jonah was thrown on the shore Was he dead or alive? He was alive but unconscious Alive but unconscious After some time Did he gain consciousness or not? Yes, he did Finally, he was conscious and alive Alive अलाइव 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 बज़ती है मरना चाहें ये जिन्दा रए ते मोजिदा मचली टीन तक उन को अधाम है मुश्िधा मचली ठीन ये नियू ठीन आई नहे सरह आwe जिस तरीके से युनिश लिए सलाम मचली के पेट में तीन दिन तीन राथ तक रहेंगे। उस तरीके से इसा लिए सलाम धर्ती के पेट में तीन और तीन राथ तक रहेंगे। Now sister, I want to ask you, according to you, when Jesus' peace be upon him was in the sepulchre, was he dead or alive? He was alive. He was alive. So if he was alive, then how was he crucified? Crucified means someone dying on the cross. बेन कहे रही कि इसा लिए सलाम जब उनको लेके कहते हैं, कबर में वो जिन्दा थे, तो crucify होने के लिए, सूली पे मरने के लिए, इनसान को मरना चाहिए, तो वो बाइबल के मताबिक, वो सूली पे लगाया गया था, लेकिन मरे नहीं, उन्हें उतारा गया था, वो जिन्द थे, और जब कबर में लेके गयते सपल कर, उस टाम कोई लंबी चोड़ी कबर होती थी, बोगदा होता था, बड़ा बोगदा होता था, जिसके अंदर इनसान ख़ड़ा भी हो सकता था, तीन दिन और तीन रात तक इसा लिए सलाम फर्माते, कि जिस तरीके से युनिस लिए सलाम तीन दिन और तीन रात मचली के पेट में रहें, उसी तरीके से मैं तीन दिन और तीन रात धर्ती के पेट में रहूंगा, उसका मतलब इसा लिए सलाम जिन्दा थे, अगर जिन्दा थे, तो सुली पे नहीं मरे हो, तो इसी लिए बाइबल के जरीए एक तरीका है, था ली ना क्योन् है ये शिर्फ एक शख और शुबा है। and I'm a teacher by profession you are a Muslim yes I am mashallah okay anyway hope you have satisfied your friend yes I am but we request that the non-Muslims should be given the first chance to ask the question okay thank you mic number number one three two two